आज हम पढ़ेंगे equivalent set. Two sets A and B are said to be equivalent if they have same number of elements. अच्छा, Equivalent sets में हम क्या पढ़ते हैं कि दो सेट हैं ए और बी और वो इक्विवेलेंट कहलाते हैं। कब कहलाते हैं? जब उनके जो नंबर्स हैं उनकी तादाद सेम हो। और इक्विवेलेंट डिनोट किया जाता है हमेशा इस साइन से, जैसे ए इक्विवेलेंट टू बी। और इसकी एग्जांपल समझ लेते हैं, जैसे कि ए हमें सेट दिया गया है यहाँ one comma two comma three and B set है two comma four comma six. तो इसमें जो नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स हैं वो बिल्कुल सेम है। यहाँ पर भी थ्री एलिमेंट्स हैं और यहाँ पर भी थ्री एलिमेंट्स हैं। तो इस तरह ये साबित होता है इस डेफिनेशन कि ये डेफिनेशन ट्रू है और मतलब एग्जाम्पल्स हमें प्रूफ करती है। अच्छा, एग्जाम्पल नंबर टू देख लेते हैं। ए सेट है वन थ्री फाइव, कोई भी प्राइम नंबर्स कुछ भी ले लेते हैं, ये ऐसे ही कुछ हम नंबर रखा है हमने एग्जाम्पल के लिए, and B X comma Y comma Z. ठीक है, इसी तरह हम समझ लेते हैं एग्जाम्पल नंबर थ्री। यहाँ ए के एलिमेंट्स हैं A comma B comma C comma D comma E और बी के एलिमेंट हैं V comma W comma X comma Y comma Z और सी के एलिमेंट्स हैं one comma two comma three comma four और कॉमा फाइव। तो अच्छा, वो यहाँ कहता है कि नंबर ऑफ़ ए जो हैं वो इक्वल हैं नंबर ऑफ़ बी के, और जो नंबर ऑफ़ बी है वो इक्वल है नंबर ऑफ़ सी के। इन तमाम के जो एलिमेंट्स हैं वो फाइव हैं, ए के भी, बी के भी और सी के भी। तो वो कहता है कि ये ए जो है वो equivalent to B, B equivalent to C और सी इक्विवेलेंट टू ए। तो इसको हम एक साथ इस तरह लिख सकते हैं कि ए इक्विवेलेंट बी और बी इक्विवेलेंट सी। तो ये Equivalent set में हम पढ़ते हैं। तो हमारी वीडियोस को ज़रूर देखें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।